Hello friends, welcome to my channel science learners. आज इस वीडियो में हम pharmacognosy का जो फर्स्ट चैप्टर है, जिसमें हमें पढ़ना पड़ता है कि डेफिनेशन ऑफ pharmacognosy, यानी pharmacognosy किसको बोलते हैं, pharmacognosy की हिस्ट्री और उसका स्कोप। तो बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज आ रही थी कि न्यू syllabus में कैसा है मैडम, नए बुक में कैसा है, कुछ स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कीजिए। तो अभी तो फ़िलहाल बहुत मुश्किल है कि ये सब प्रोवाइड कराना, बट जैसा कि मैं क्लास में जो डिक्टेट करती हूँ या फिर जो बच्चे नोट्स लिखते हैं, मैं वही आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे रख रही हूँ। हो सकता है इसमें मिस्टेक हो, स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह हो, स्टूडेंट के द्वारा लिखा हुआ ये है, लेकिन इससे थोड़ा बहुत आपको हेल्प मिल सकती है आने वाले एग्ज़ाम में भी, जिनका एग्ज़ाम अभी जनवरी में है, जिनका एडमिशन 2020 में हुआ था, और जो न्यू syllabus में भी सेम एज इट इज़ है। तो जो ओल्ड बैच है और जो न्यू बैच है, दोनों को भी ये चैप्टर यूज़फुल है। और pharmacognosy में बहुत स्लाइट चेंज है, बाकी सब चीज़ वैसा का वैसा ही है। तो जो न्यू syllabus है इसमें भी पांच सब्जेक्ट है, जैसे कि स्यूटिक्स है, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री है, pharmacognosy है, देन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी है, and fifth one is social pharmacy. Social pharmacy जो है वो सिर्फ किसके जगह पे आ गया है, पहले जो एच ई सी पी होता था, health education and community pharmacy, उसके जगह पे सिर्फ सोशल फार्मेसी आ गया, बाकी सब चीज़ सेम है। जब हमने रिव्यू किया बुकों का तो पूरा syllabus सेम है, थोड़ा बहुत सिर्फ लेसन्स के नाम अलग हो सकते हैं या फिर चैप्टर ऊपर नीचे हो सकते हैं। और ये जो सोशल फार्मेसी भी है, ये भी सिर्फ सब्जेक्ट का नाम चेंज किया गया है, लेकिन अंदर मोस्ट ऑफ द चैप्टर वही हैं, तो इसलिए ज़्यादा चेंजेस नहीं हैं, बहुत थोड़े स्लाइट चेंज है इसमें भी। और जैसा भी होगा, जो भी टॉपिक चल रहा है वो आपको बताती जाऊंगी, और साथ साथ में अगर कुछ फार्मेसी से रिलेटेड अपडेट है तो भी वो मैं देती जाऊंगी। जैसे कि अभी कुछ हफ्ते पहले बहुत सारे अपडेट्स आए थे, बहुत सारे न्यू न्यूज़ेस चल रहे थे, जिसका ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है। उनके लिए मैं बोल रही हूँ जो फर्स्ट टाइम अगर मेरा ये वीडियो देख रहे होंगे तो, तो आप मेरे पहले वीडियो पे जाके देख लीजिए, जो फार्मेसी से रिलेटेड जितने भी नए रूल्स रेगुलेशन बन रहे हैं या जो भी सर्कुलर आए हैं, मैं अपडेट वो करती जा रही हूँ। अब ये जो बच्चे हैं, ये दोनों तरह के बच्चे, ओल्ड एंड न्यू बच्चों को ये काम आएगा। हो सकता है थोड़ा बहुत आपको हेल्प मिल जाए, लेकिन ये बच्चों बच्चों ने ये लिखा है तो हो सकता है इसमें थोड़ा आपको वो हो स्पेलिंग मिस्टेक दिख जाए या फिर राइटिंग का प्रॉब्लम हो, लेकिन अभी फ़िलहाल इससे काम चला लीजिए। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं बुक से लिया हुआ आ, क्या करूँगी, वो पेज का पिक लेकर के मैं डाल दूंगी, ताकि आपको अगर अपना भी नोट्स बनाना है तो वो चैप्टर आप देख लेना बुक में कैसा दिया हुआ है, और वहाँ से फिर आप अपना नोट्स बनाएंगे। ये जस्ट ऐसी इमरजेंसी के लिए कि कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं मालूम हो रहा, तो यहाँ से आप थोड़ा बहुत हेल्प ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि फार्मेसी क्या है, जैसे क्वेश्चन आ जाएगा। और आपके न्यू syllabus में तो अब आपको वन मार्क के क्वेश्चन आएंगे, थ्री मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे और फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। और जो ओल्ड थे उनका मैक्सिमम फोर्टीन मार्क्स का था, थर्टीन मार्क्स का था और फोर फोर मार्क्स के थे। तो आप ओल्ड क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, और न्यू जो syllabus है उसमें जब आप मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन का देखेंगे तो उसमें भी समझ में आ जाएगा। न्यू syllabus का भी जो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है या syllabus है उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया है जहाँ पे आपको डिटेल मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन का समझ में आ जाएगा। तो इसलिए जो न्यू बैच है उनको वन मार्क्स के लिए भी प्रिपेयर करना है। तो after completion of this chapter I had given some one mark questions जो कि वन मार्क क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं, उसको सॉल्व कराई हूँ। ठीक है, तो हम एक एक करके देख लेते हैं और प्लीज़ बने रहें, पेशेंस रखें, क्योंकि याद करने के लिए, पढ़ने के लिए थोड़ा टाइम देना पड़ता है। आप चाहेंगे कि एक ही मिनट में जल्दी से, जैसे दूसरे वीडियोस आते हैं पाँच मिनट में आया और ख़त्म हो गया, समझ में आ गया, तो वैसा नहीं होता है। थोड़ा एजुकेशनल जो वीडियोस होते हैं वो थोड़े लंबे हो ही जाते हैं। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम pharmacognosy को कैसे डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे देखिए आप कि pharmacognosy is the subject of crude drugs obtained from obtained from किसमें आना चाहिए था, प्लांट, एनिमल और मिनरल ओरिजिन, यहाँ पे आना चाहिए था। pharmacognosy किसको बोलते हैं? pharmacognosy जो है ये एक तरह का सब्जेक्ट है। इस सब्जेक्ट में हम क्या पढ़ते हैं, क्रूड ड्रग्स के बारे में पढ़ते हैं। आप क्रूड ड्रग बोलते किसको हैं? क्रूड ड्रग का मतलब होता है वो कच्चा माल जिससे हम मेडिसिन बनाते हैं, यानी कि जैसे कि हम पेड़ पौधों से बहुत सारी चीज़ एक्सट्रैक्ट करते हैं और फिर उससे मेडिसिन बनाते हैं, या एनिमल से निकालते हैं उससे मेडिसिन बनाते हैं, या फिर मिनरल से। तो जैसे प्लांट से हमने निकाला, तुलसी से निकालते हैं हम, नीम से निकालते हैं, जनरल जनरल एग्जांपल दे रही हूँ, जैसे कि लौंग वगैरह, क्लोव वगैरह, उससे क्या बनाते हैं, जैसे कि डेंटल एनाल्जेसिक का वो काम करते हैं। तो बहुत सारी दवाइयाँ जो होती हैं वो प्लांट से एक्सट्रैक्ट होती है, नहीं तो एनिमल से होती है, नहीं तो फिर वो मिनरल से होती है। आप मेरे दूसरे भी वीडियोस देख लेंगे, उसमें पिक्चर के साथ पिक्चराइजेशन है, तो विजुअलिटी जब होती है तो बहुत ईजिली समझ में आ जाता है, ठीक है। और ये जो pharmacognosy है ये एक्चुअली दो वर्ड से बना हुआ है। तो इसको जब हम डिवाइड करते हैं इस पूरे वर्ड को, तो इसमें एक वर्ड आ जाता है फार्माकॉन और दूसरा जो होता है वो गिग्नोस्को होता है। अब ये फार्माकॉन का मतलब क्या होता है, जो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ड्रग्स, फार्माकॉन का मतलब होता है ड्रग्स यानी कि दवाइयाँ, ठीक है। इसमें सारे तरह की दवाई आ जाता है, चाहे वो प्लांट से निकाला गया हो या एनिमल से निकाला हो या फिर मिनरल ओरिजिन हो। और यहाँ गिग्नोस्को का मतलब होता है टू एक्वायर नॉलेज, यानी कि हम जब दोनों मीनिंग्स को मिला देंगे तो हमें मालूम होगा कि ड्रग के बारे में पूरी तरह जितनी भी दवाइयाँ हैं उसके बारे में नॉलेज गेन करना, उसके बारे में जानकारी एकत्रित करना, उसके बारे में हमें नॉलेज लेना ही क्या बोलते हैं, pharmacognosy, ठीक है। या फिर pharmacognosy को ऐसे भी हम डिफाइन कर सकते हैं कि pharmacognosy is the subject of a crude drug obtained from the animal, plants and mineral origin. यानी pharmacognosy क्या एक सब्जेक्ट है जिसमें हम क्रूड ड्रग के बारे में पढ़ते हैं। क्रूड ड्रग वो होते हैं जो भी मेडिसिन हम आ, किसी भी दवाई के क्या है, मालूम करने के लिए, यानी डायग्नोसिस करने के लिए, या फिर प्रिवेंशन करने के लिए, यानी कि उस बीमारी से बचने के लिए, या फिर ट्रीटमेंट करने के लिए जो भी हम यूज़ करते हैं that is called the crude drug, ठीक है। And obtain from the plant, animal और मिनरल ओरिजिन। और pharmacognosy में स्पेशली हम नेचर से निकाला हुआ दवाई, नेचर से निकाला हुआ क्रूड ड्रग ही हम यूज़ करते हैं, चाहे वो एनिमल से निकाला हो, प्लांट से निकाला हो या मिनरल ओरिजिन से। तो आप अगर डेफिनेशन आ रहे हैं तो ऊपर वाला भी लिख सकते हैं, नहीं तो नीचे भी लिख सकते हैं, इसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है हिस्ट्री ऑफ pharmacognosy. अब जब हम पढ़ते हैं हिस्ट्री ऑफ pharmacognosy तो बच्चे बहुत बोर हो जाते हैं और बच्चों लोग को या हम लोग को भी क्या होता है सम, क्योंकि इसमें ईयर वाइज होता है, इसमें अ, कौन से सन में क्या खोज हुआ था, कौन सी डिस्कवरी हुई थी, फर्स्ट कौन सा आया था, सेकंड कौन सा आया था, ये सब पढ़ना पड़ता है, तो थोड़ा डिफिकल्ट जाता है। लेकिन इसको हम थोड़ा क्या करेंगे, ट्रिक के साथ याद करेंगे या थोड़े छोटे छोटे स्टोरी के साथ हम याद करेंगे तो देखेंगे शायद हमें याद हो पाए। तो फर्स्ट क्या है, हिस्ट्री ऑफ pharmacognosy. अब ये है अर्ली पीरियड की कहानी, यानी बहुत जब ज़मीन पे, धरती पे जब आ, मानव आए थे, है ना, तो जब की कहानी है, जब क्या हुआ था, जो प्रिमिटिव मैन होते थे वो क्या करते थे, जंगल जग went in the search of the food like the tubers, fruit, leaves etcetera. तो अर्ली पीरियड में क्या होते थे, जो लोग होते थे वो जंगलों में किस लिए जाते थे, अपने खाने की खा, खाने की तलाश में जाते थे। और वो लोग क्या करते थे, खाना ढूंढते ढूंढते जब उनको कोई खाना, मतलब कि कोई फ्रूट, फल या कोई सा भी लीफ या कोई सा भी जैसे गाजर, मूली कुछ भी मिल गया, वो लेते थे और खा लेते थे। अगर वो खा लिए और उनको कोई साइड इफेक्ट नहीं हुआ तब तो वो एज ए फूड ही वो यूज़ कर देते। लेकिन अगर खाने के बाद अगर उसका कोई साइड इफेक्ट उनको दिख के आता था तो वो जो साइड इफेक्ट रहता था, वो जो साइड इफेक्ट को देखते हुए वो समझ जाते थे कि ये जो अ, अ, कुछ भी है, वेजिटेबल है या कुछ भी है, वो हम इस तरह से यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल अगर किसी जने ने कोई ऐसा निकाल लिया होगा, जैसे कि हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि किसी जने ने कोई फ्रूट ले लिया है ना, कुछ भी फ्रूट में मिल गया उनको, बनाना मिल गया, एप्पल मिल गया, अब वो खाए, उसका अच्छा असर दिखा, कुछ भी नहीं हुआ, तो उनका पेट भी भर गया और उनकी भूख भी मिट गई, तो वो यूज़ करने लगे एज अ फूड। लेकिन अगर कोई पेड़ पौधा खा के या कोई फ्रूट खा के कुछ भी हो करके अगर उनको सपोज उनको उल्टी आना शुरू हो गया, तो वो समझ गए कि नहीं बाबा ये नहीं खाना चाहिए, ये खाने से क्या होता है, उल्टी होती है। तो जब कभी उनको इमरजेंसी में अब उल्टी लाना था, सपोज अनजाने में हम कुछ ऐसी चीज़ खा लेते हैं, पॉइजनस चीज़ जो हमें अब पेट से निकालना है वापस, तो हमें उनको उल्टी लाना पड़ता है। तो उल्टी लाने के लिए एज ए एमेटिक वो यूज़ होने लग गया, वो जो दवाई थी वो एज ए एमेटिक यूज़ होने लग गया, यानी कि वो खिलाने के बाद अब वो पर्सन को उल्टी आने लग गया, तो वो समझ गए कि नहीं भाई ये जब ड्रग, ये जो हम जड़ी बूटी खिलाते हैं, जो वेजिटेबल का पार्ट खिलाते हैं, ये खाने के बाद उल्टी आती है, तो एज ए एमेटिक यूज़ हो गया। या फिर दूसरा एग्जाम्पल लेंगे कि जैसे जिंजर वगैरह, जैसे अदरक वगैरह उनको मिला, अदरक उन्होंने जब खाया तो उनको क्या हो गया, उनको एसिडिटी से रिलीफ मिल गया, तो वो एज वो यूज़ हो गया एज ए एंटी एसिड। तो ऐसे जब उन्होंने कुछ भी खाया जंगल में और उसका उन्होंने असर देखा, तो वह असर देखने के बाद उनको समझ में धीरे धीरे आया कि नहीं भाई, जिस चीज़ से मतलब जैसे अदरक खाने से क्या हो रहा है, एसिडिटी कम हो रही है, तो एंटासिड यूज़ कर लेंगे। कोई चीज़ है जैसे नीम का पत्ता वगैरह है, अगर उसको कूट के ऊपर लगा लेंगे तो क्या एज ए एंटीसेप्टिक वो काम करेगा। या फिर कुछ और उनको मिल गया जैसे कि फनल वगैरह ही है या फिर कुछ भी है, तो फनल है या फिर लौंग है, क्लोव है, ये सब खाने से उनको ऐसा लगा कि अरे क्लो क्लोव लिया जाए, लौंग लिया जाए तो दांत का दर्द कम होता है, तो वो ऐसे एनाल्जेसिक वो लोग यूज़ करने लगे। और इसी में थोड़े थोड़े लोग क्या हुए, बहुत ज़्यादा महारत यूज़ कर, बहुत महारती हो गए, तो वो क्या बन गए, पुराने ज़माने के हकीम, आयुर्वेदिक के वैद्य बन गए, हकीम बन गए, है ना। और उन्होंने उसी का प्रैक्टिस किया और लोगों ने धीरे धीरे जो सिर्फ खाने की तलाश में जो जंगल में भटकते थे, अब धीरे धीरे वो अपना इलाज भी यही पेड़ पौधे को यूज़ करके करने लग गए। अब नेक्स्ट देखेंगे कि अब ईयर वाइज हम लेंगे कि कब क्या क्या हुआ था। अब हमें थोड़ा इंडिया के बारे में भी लिखना पड़ेगा कि इंडिया में जो ये पेड़ पौधों से जो इलाज शुरू हुआ या मेडिसिन बनाने का जो प्रथा स्टार्ट हुआ वो कब हुआ। तो आ, क्या लिखा हुआ है, thirty five hundred to fifteen hundred BC, यानी कि before Christ Christ in India, यानी कि इंडिया में, भारत में thirty five hundred to fifteen hundred BC के दौरान क्या हुआ कि ये चीज़ जो है कि मेडिसिन, मतलब मेडिसिनल प्लांट होते हैं और उससे हम मेडिसिन्स बना सकते हैं, बहुत सारे हम एक्सट्रैक्ट्स, बहुत सारे प्रिपरेशन हम प्लांट से निकाल सकते हैं। जैसे मैं जनरल जनरल बिल्कुल एग्जांपल लूँगी, जैसे नीम है, तुलसी है, है ना, एलोवेरा है, ये सबसे बहुत सारे मेडिसिन्स बनना शुरू हुआ। तो ये सब जो इंडिया में, जब इंडिया में भी एक रिकॉर्ड लिखा हुआ है या फिर लिखा हुआ है कि कब हमारे इंडिया में ये सब मेडिसिन की प्रथा शुरू हुई, जो कि सिर्फ नेचुरल ओरिजिन से निकाला जाता था, वो किसमें डिस्क्राइब किया हुआ है, तो वो दो किताबों में डिस्क्राइब किया हुआ है। एक तो है ऋग्वेदा में और दूसरा है अथर्ववेदा में। ऋग्वेदा में एंड अथर्ववेदा में, और कुछ बुक को दूसरी चीज़ भी बताते हैं, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। नेक्स्ट क्या है, अब 460 से लेकर के 370 बीसी तक आ, क्या खोज हुआ वो देखेंगे हम। अब ये पूरी वर्ल्ड की कहानी बताई जा रही है यहाँ पे। The great Greek physicians Hippocrates, also known as the father of medicine, also known as the father of medicine, यानी कि 460 और 370 बीसी के दौरान में हिपोक्रेट्स बहुत फेमस हुए और उनको हम कैसे जानते हैं, फादर ऑफ मेडिसिन के भी तौर पे जाने जाते हैं। And he deals with the anatomy and physiology. और उनका जो महारथी थी या जो डीप नॉलेज जो उनका था या जो वो डील करते थे वो किसके, कौन सा सब्जेक्ट उनका था, that is, that was the anatomy and physiology. किनका? हिपोक्रेट, हिपोक्रेट का। ये एक कौन है, साइंटिस्ट है। तो अब इसको याद करने के लिए हम कैसे याद कर लिए, जैसे कि सपोज हमारे कॉलेज में एक सर आते हैं, ठीक है, और वो हमें क्या पढ़ाते हैं, एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पढ़ाते हैं। तो कौन से सर आते हैं, तो हिपोक्रेट सर आते हैं। ये जस्ट ऐसे सिर्फ, अ, याद करने का तरीका है, थोड़ा हम इसको स्टोरी से लिंक कर लेंगे तो हमें जल्दी याद होगा। तो हिपोक्रेट सर जो हैं वो आते हैं एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पढ़ाने के लिए। तो हम एग्जाम में जब अगर हम भूल भी रहे हैं या कंफ्यूज भी हो रहे हैं तो ये थोड़ा बहुत हमें याद आ जाएगा कि Hippocrates, uh, deals with what, anatomy and physiology. तो हम याद करेंगे कॉलेज में वो हमें एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पढ़ाने आते हैं और कुछ बच्चे उनको अब क्या बोलते हैं, फादर ऑफ मेडिसिन भी बोलते हैं। बच्चे लोग उनको या तो उनके नाम से बुलाते हैं हिपोक्रेट सर, या फिर उनको हम क्या बोलते हैं, फादर ऑफ मेडिसिन भी बोलते हैं। और वो हमें क्या पढ़ाने आते हैं, तो एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पढ़ाने आते हैं। नेक्स्ट देखेंगे कि 384 टू 322 बीसी में क्या हुआ। तो Aristotle he is the well known for the animal kingdom, यानी कि इनके लिए भी वन मार्क क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि एनिमल किंगडम, अ, किन ने लिखा था या कि, कौन डील करते थे एनिमल किंगडम के बारे में, पूरा ज्ञान या नॉलेज किन्होंने दिया था, डीप नॉलेज किनके पास था, तो एरिस्टोटल है। अब ये याद कैसे करेंगे, पहले जैसे मैंने कहा कि क्या कहा कि हमारे कॉलेज में एक सर आते हैं, वो हिपोक्रेट सर हैं, उनको बच्चे, अ, फादर ऑफ मेडिसिन भी बोलते हैं और वो हमें क्या पढ़ाते हैं, एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पढ़ाते हैं। अब थोड़े दिन के बाद दूसरे लेक्चरर आ गए, उनका क्या नाम है, उनका नाम एरिस्टोटल है और उन्हों वो, अ, एनिमल से बहुत प्यार करते थे। तो उन्होंने हमारे कॉलेज में, उम, सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, ये मैं हमेशा रात में अपलोड करती हूँ और बारह बजे के बाद करती हूँ और अपलोड करते करते एक्सपोर्ट वगैरह करते करते रात के दो तीन कब बज जाते हैं या चार भी बज जाते हैं, वो मालूम ही नहीं होता है, ठीक है। तो एरिस्टोटल जी जो हैं, एरिस्टोटल, हाँ, तो ये स्टोरी हम ऐसे बना लेंगे याद रखने के लिए सिर्फ कि कॉलेज में पहले हिपोक्रेट सर आते थे, वो हमें एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पढ़ाते थे और हिपोक्रेट सर ये क्या है, फादर ऑफ मेडिसिन भी बच्चे उनको प्यार से बोला करते थे। अब दूसरे लेक्चरर आने लग गए, उनका नाम क्या था, एरिस्टोटल था। ये नाम याद रखने के लिए हम क्या करेंगे, हम बोलेंगे कि हमारे कॉलेज में एक सर आते हैं जो कि एनिमल से बहुत प्यार करते हैं, तो उन्होंने कॉलेज के उसमें कैंपस में एक जू जैसा खोल दिया छोटा, और वहाँ पे अलग-अलग तरीके के एनिमल्स उन्होंने रखना शुरू किया और वो एनिमल्स को देखा करते थे, ऑब्जर्व करते थे और उसके बारे में सब चीज़ कहाँ लिख देते हैं, एनिमल किंगडम में। तो कौन से सर थे जिन्होंने एनिमल किंगडम के बारे में डीप नॉलेज था और लिखते रहते थे एनिमल्स के बारे में, वो थे एरिस्टोटल। अब ये याद रह जाएगा कि कॉलेज में हिपोक्रेट के बाद एरिस्टोटल सर आए, एरिस्टोटल सर ने जू बनाया, जू की देखभाल और ऑब्जर्वेशन करते थे एनिमल्स की और उनका रिकॉर्ड मेंटेन करते थे, किस में, एनिमल किंगडम में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट हम इसको ऐसा याद कर सकते हैं कि अब नाम आ गया थियोफ्रेटस साइंटिस्ट का। अब इनको याद रखने के लिए हम क्या करेंगे कि एक और सर आए हमारे कॉलेज में, ठीक है, इनके बाद एरिस्टोटल सर के बाद थियोफ्रेटस सर आए, उन्होंने क्या कहा, अरे जू के साथ साथ हम एक और क्या करेंगे, एक गार्डन भी बनाएंगे, प्लांट गार्डन भी बनाएंगे। तो उन्होंने कॉलेज के कैंपस में क्या किया, प्लांट का एक क्या किया, एक गार्डन बना दिया और अब वो बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वो प्लांट वहाँ पे उगाना शुरू कर दिया और उसके बारे में ऑब्जर्व करते थे और प्लांट के बारे में लिखते थे। तो वो किस में लिखते थे, तो प्लांट किंगडम में। कौन से सर, तो Theophrastus sir. So Theophrastus sir ने प्लांट का गार्डन बनाया, एरिस्टोटल सर ने एनिमल का जू बनाया और उसके बारे में लिखते थे एनिमल किंगडम में। इनसे पहले जो सर थे वो हिपोक्रेट सर थे और वो हिपोक्रेट सर हमें क्या पढ़ाते थे, तो एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पढ़ाते थे। ऐसा अगर हम याद कर लेंगे तो हमें याद रह जाएगा। अब नेक्स्ट क्या है, गैलन। अब गैलन, गैलन सर कैसे याद करेंगे, अब देखो ये गैलन सर किस लिए फेमस थे, ये फेमस थे मेथड ऑफ प्रिपरेशन। इन्होंने बहुत सारे क्रूड ड्रग जो हम एक्सट्रैक्ट निकालते हैं, जैसे हम काढ़ा वगैरह निकालते हैं ना नीम का, या फिर हम अभी कोविड में भी बहुत सारा काढ़ा वगैरह पी रहे थे, उसमें जो डिकाशन बना रहे थे और बहुत सारी चीज़ें डाल रहे थे, तो वैसे ही वैसे ही बहुत सारे ड्रग्स का एक्सट्रैक्ट निकालना, क्रूड जो प्लांट थे या एनिमल था उसमें से एक्सट्रैक्ट निकालना, उसका मेथड ऑफ प्रिपरेशन बताना, तो ज़्यादा बहुत सारे ड्रग्स का किन्होंने बनाया था, तो गैलन सर ने बनाया था। तो ये जो गैलन सर है इनको याद कैसे रख सकते हैं, तो याद रख सकते हैं जो हमारे कॉलेज में है, अब ये तो तीन हो गए कि पहले तो एनाटॉमी फिजियोलॉजी पढ़ाने वाले हिपोक्रेट सर हो गए, फिर एरिस्टोटल सर ने एनिमल किंगडम के बारे में बताया, और थियोफ्रेटस सर ने तो प्लांट का गार्डन लगा दिया और उसके ऊपर क्या लिख दिया, वो प्लांट किंगडम के बारे में लिख दिया। अब कॉलेज है समझो, अब ये कॉलेज में एक गैलन अंकल है जो कि चाय बहुत अच्छी बना के लाते हैं। क्यों? क्योंकि उनका मेथड ऑफ प्रिपरेशन बहुत है। दूसरे कोई चाय लेके आते हैं तो उनकी चाय इतनी अच्छी नहीं रहती, लेकिन किनकी अच्छी रहती है, तो गैलन सर की। क्यों अच्छी रहती है? क्योंकि उनका मेथड ऑफ प्रिपरेशन बहुत अच्छा रहता है। तो अब एग्जाम में अगर हमें भूल भी जाएंगे तो हमें याद रखना आ जाएगा कि Galen was well known for so many because he had given so many method of preparation of what, of crude drug. तो गैलन जो थे वो मेथड ऑफ प्रिपरेशन के लिए फेमस थे और इसीलिए मेथड जो प्रिपरेशन निकल के आती है, जो भी एक्सट्रैक्ट निकल के आते हैं उसको गैलेंसियल्स भी बोला जाता था। अब आ गए धीरे धीरे हम ट्वेंटिथ सेंचुरी पे, बीसवीं शताब्दी में। अभी बीसवीं शताब्दी में क्या होता है, pharmacognosy become the subject mainly of the botanical science. अब बीसवीं शताब्दी में आते आते जो pharmacognosy था ये एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट हर कॉलेज हर एजुकेशनल फील्ड में एज ए सब्जेक्ट ये पढ़ाई शुरू हो गई। क्या नाम का, pharmacognosy नाम का, है ना। इससे पहले इतना pharmacognosy एक सेपरेट क्या एक सब्जेक्ट नहीं रहता था। जैसे कि अभी बहुत सारे सब्जेक्ट आ गए ना साइंस में, माइक्रोबायोलॉजी आ गया, फिर जेनेटिक इंजीनियरिंग आ गई, ये सब क्या आ गए, ये ये अब एक नए नए ब्रांचेस साइंस में आ गए। वैसे pharmacognosy भी कब आ गया, ट्वेंटी सेंचुरी में आ गया। और इसमें हमने क्या क्या पढ़ना शुरू कर दिया, क्रूड ड्रग की हिस्ट्री पढ़ना शुरू कर दी, कलेक्शन, प्रिपरेशन, स्टोरेज, नॉलेज और बहुत सारी चीज़ें। अब धीरे धीरे हमें थोड़ा मॉडर्न pharmacognosy के बारे में भी लिखना पड़ेगा एग्जाम में कि मॉडर्न pharmacognosy कब से स्टार्ट हुआ और कौन किन कौन से साइंटिस्ट का इसमें बहुत बड़ा योगदान रहा, वो सब देखेंगे हम कि modern method and techniques of the analytical chemistry was in peak. यानी मॉडर्न pharmacognosy हम जब बोलते हैं जब एनालिटिकल केमिस्ट्री बहुत ही पीक पे, एनालिटिकल केमिस्ट्री यानी एनालिसिस वगैरह बहुत होने लग गए, यानी कि प्योरिटी वगैरह चेक करना, एनालिसिस करना कि वेदर कोई एडल्ट्रेंट तो नहीं है, जो हमारा क्रूड ड्रग है वो ओरिजिनल है कि नहीं है, उसके पूरे वैल्यूज वगैरह चेक करना, है ना। बहुत सारे मेथड इसमें क्रोमेटोग्राफी और स्पेक्ट्रोस्कोपी वगैरह यूज होने लग गया। तो इसमें हम लिखेंगे कि एक और क्या था, डायोस्क्रोराइट्स साइंटिस्ट का नाम है। अब इसको भी याद करने के लिए टेक्निक में बताती हूँ, थोड़ा हम ट्रिक देखेंगे। तो इन्होंने जो डायोस्क्रोराइट्स थे, इन्होंने क्या चीज़ के बारे में बताया, तो इन्होंने ज़्यादातर मेडिसिनल प्लांट्स के बारे में बताया और उन्होंने अपनी किताब में लिखा, वो किताब का नाम क्या था, डी मटेरिया मेडिका, ठीक है। तो अब ये साइंटिस्ट का नाम याद नहीं रहेगा क्योंकि बहुत वैसा नाम है, तो थोड़ा हम इसको क्या करते हैं, इसको हम तो इसको हम ब्रेक डाउन करते हैं, इसको तोड़ने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हो गया डायो, डायो के बाद स्कोर है, जैसे स्कोर होता है ना मैच में स्कोर, किसका स्कोर ज़्यादा है कम है, वो स्कोर वर्ड आ गया यहाँ पे। और फिर उसके बाद राइट्स आ गया, राइट यानी चलाना, जैसे बाइक वगैरह चलाते हैं तो राइट है। अब इनको हम याद कैसे करेंगे कि ये एक सर थे जो कॉलेज में डाई डाई मतलब होता है दो, तो सुबह एक मॉर्निंग में जब आते थे और जब जाते थे तो इनका जो गाड़ी चलाने का जो रफ्तार था, स्पीड था, बहुत ही तेज़ी से आते थे और बहुत ही तेज़ी से जाते थे, बहुत ही हाई स्पीड में आते थे। और आते जाते वो कौन से स्पीड में आते थे, वो एक रजिस्टर नीचे कॉलेज में एंट्रेंस पे ही वो मेंटेन किया करते थे कि आज मैं इस स्पीड से आया, आज मैं इस स्पीड से गया, है ना। तो इस तरह से ये सर का नाम याद हम कर सकते हैं कि डाई स्कोराइट्स, डाई यानी दो बार स्कोर लिखते थे, क्या चीज़ का स्कोर लिखते थे, तो अपना जो स्पीड रहता था उसका स्कोर लिखते थे। तो ये सर ने क्या कहा कि अब तक तो हमने कॉलेज में देखा कि एक एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पढ़ाते थे, जो कि मेडिसिन ऑफ, ये भी बोलते थे, फादर ऑफ मेडिसिन भी बोलते थे, वो कौन थे, हिपोक्रेट सर थे। हिपोक्रेट सर के बाद कौन आए, एरिस्टोटल सर आए। एरिस्टोटल सर ने एनिमल किंगडम के बारे में लिखा। फिर उसके बाद कौन आए, तो उन्होंने एक और सर आए जिन्होंने प्लांट का गार्डन बना दिया, है ना, बहुत सारे पेड़ पौधे लगा दिए। वो सर कौन थे, तो एरिस्टोटल के बाद जो सर आए जिन्होंने प्लांट का वो लगाया, क्या गार्डन लगाया, वो कौन थे, तो यहाँ हम ऊपर देख सकते हैं कि वो थे, देखो थियोफ्रेटस थे। थियोफ्रेटस सर ने प्लांट किंगडम के बारे में लिखा था। उसके बाद हमें थोड़ा गैलन सर के, गैलन अंकल के बारे में लिखना है, जिनका मेथड ऑफ प्रिपरेशन बहुत फेमस था। अब उसके बाद प्लांट का तो गार्डन बन गया था, लेकिन उसके बाद ये जो बहुत रफ्तार से सर आते थे ना, जिनका नाम डायस्कोराइड्स था, ये सर क्या करते हैं, ये बोलते हैं नहीं नहीं भाई पूरे प्लांट नहीं होंगे, सारे प्लांट हटाओ, सिर्फ इसमें हम मेडिसिनल प्लांट लगाएंगे, क्योंकि ये Pharmacy का कॉलेज है तो ये हम सिर्फ मेडिसिन से रिलेट करते हैं, तो जितना भी गार्डन प्लांट होगा वो मेडिसिनल प्लांट होगा। तो पहले वाले सारे प्लांट हटा करके मेडिसिनल प्लांट कौन लगा देते हैं सर, डायस्कोराइड सर, जो कि आते जाते समय अपना स्पीड लिखा करते थे। तो उन्होंने ये जो जितने भी मेडिसिनल प्लांट था उसके बारे में कौन सी किताब में लिखा था, तो डी अपने नाम से स्टार्ट किया, देखो डी आई डी, डाई है यहाँ पे, यहाँ पे डी हो गया, डी ई डी, और मटीरिया, मटीरिया कहाँ से आ गया, मटीरियल से मटीरिया आ गया। और दूसरा क्या है, मेडिका, यानी कि मेडिसिन बनाने के लिए जितने भी मटेरियल्स लगते हैं वो उन्होंने अपनी किताब में लिख दिया है, जस्ट याद करने के लिए है। तो डी अपने नाम से स्टार्ट हुआ और मटेरिया मटेरियल से आ गया, और मेडिका, मेडिका मतलब मेडिकामेंट से आया। तो जो एग्जाम में आ सकता है वन मार्क्स का क्वेश्चन कि Dioscorides describe the medicine plant in which book बोल करके डैश आ जाएगा, तो क्या लिखेंगे, डी मैट्रिया मेडिका, ठीक है। नेक्स्ट, हाँ थोड़े बहुत हमें बहुत इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो इन्वेंशंस हुए, जो डिस्कवरीज हुए, उसके बारे में हमें ये मॉडर्न pharmacognosy में लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत बड़े-बड़े माइलस्टोन थे जिसके वजह से एक बहुत बड़ी क्रांति आई Pharmacy में, दवाई के क्षेत्र में। तो इसके बारे में मेंशन करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन ये याद कैसे करेंगे, धीरे-धीरे मैं रिलेट करने की कोशिश करूँगी। जैसे कि फर्स्ट है पेंसिलिन। पेंसिलिन इंजेक्शन हम बहुत सुनने में आता है, आज भी हम पेंसिलिन के बहुत सारे हम सिंथेटिक वाले जैसे एमोक्सिलिन वगैरह है, है ना, तो वो सब हम लेते हैं। तो पेंसिलिन, तो ये पेंसिलिन जो था ये सबसे पहले आइसोलेट किसने किया था, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। या बुक में आप नाम वगैरह स्पेलिंग अच्छे से देख लेंगे। और उन्होंने किस ईयर में किया था, तो 1928 में किया था। अब ये पेंसिलिन इतना फेमस क्यों हो गया, तो ये उस टाइम भी बहुत सारी दवाइयाँ, रोज़ाना कई दवाइयों का डिस्कवरी होता था और इन्वेंशंस होते थे और आए दिन कुछ ना कुछ नए नए ड्रग्स मार्केट में आते रहते थे। तो लेकिन पेंसिलिन इतना क्यों फेमस हुआ? पेंसिलिन इसलिए फेमस हुआ क्योंकि जो ये फ्लेमिंग जी थे ना, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जी, इन्होंने जो पेंसिलिन की खोज 1928 में किया था, वो ये जो पेंसिलिन है एज ए एंटीबायोटिक बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ कब? सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ तो बहुत सारे लोग मारे गए, बहुत सारे लोग जख्मी हुए, है ना, इन्फेक्शन फैलने लग गया। तो एक बहुत सारे लोगों को एक साथ ठीक करने का काम, है ना, उन्हें बचाने का काम किस एंटीबायोटिक ने किया, तो पेंसिलिन ने किया। और ये पेंसिलिन किसने डिस्कवर किया था, तो फ्लेमिंग जी ने किया था, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जी ने किया था 1928 में। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ, इसलिए ये एक तरह से बहुत एक माइलस्टोन के जैसा यादगार हिस्ट्री बन गई इसके, है ना, इसके बारे में लिखना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है क्या, राउवोल्फिया। अब ये राउवोल्फिया जो है ये क्या है, एक तरह का राइजोम है। जैसे हल्दी टर्मरिक होता है वो राइजोम होता है ना, जड़ से ऊपर वाली थोड़ी गांठ वाली, दैट इज द राइजोम. तो ये राउवोल्फिया भी राइजोम है। अब इसके बारे में लिखना क्यों ज़रूरी है? इसके बारे में लिखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये भी एक माइलस्टोन की तरह काम आया। जैसे कि हर घर में बीपी वगैरह या कई सालों से बीपी वगैरह चल ही रहा है, ब्लड प्रेशर का, तो ये राउवोल्फिया है, इसमें से एक केमिकल हम निकालते हैं जो कि रिसर्पाइन नाम का केमिकल है। ये कम केमिकल किसमें यूज़ होता है, तो ये केमिकल यूज़ होता है एज ए हाइपोटेंसिव, है ना। इसका जो इसका जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है रिसर्पाइन है, वो हाइपोटेंसिव करता है, यानी कि हाई ब्लड प्रेशर वगैरह हो रहा है तो उसको कम करने में यूज़ होता है, इसलिए इसको भी मेंशन करना ज़रूरी है। नेक्स्ट जो है वो विनका एल्कलॉइड है। अभी विनका का मतलब क्या होता है, विनका का मतलब होता है सदाबहार का पौधा। ये ज़्यादातर हर घर में रहता है और इसका बहुत अच्छा यूज़ है और बहुत बहुत अच्छा यूज़ है, मतलब कि उस टाइम बहुत सा हमारी कंट्री में तो कम, लेकिन दूसरे कंट्री में, फॉरेन कंट्रीज में ये कैंसर कैंसर बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा था, बहुत लोगों को डिटेक्ट हो रहा था कैंसर। अब इसका इलाज सब कोई ढूंढ रहे थे लेकिन इलाज मिल नहीं रहा था। आखिर जाके कहाँ मिला तो प्लांट में, जो कि कुछ हद तक ये कैंसर को कम करने में यूजफुल साबित हुआ। तो ये जो विनका है, सदाबहार का जो पौधा है, इसमें से दो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट निकलता है, एक है विन क्रिस्टिन और दूसरा है विन ब्लास्टिन। अब ये विन क्रिस्टिन और विन ब्लास्टिन जो है ये किसमें यूज होने लगे as a anti cancerous drug, यानी कि कैंसर के ट्रीटमेंट में ये दोनों यूज होता है। ये मिलता कहाँ है तो ये विनका प्लांट में मिलता है और उसमें से ये एल्कोलाइड एक्सट्रैक्ट किया जाता है, यानी निकाला जाता है, विन क्रिस्टिन एंड विन ब्लास्टिन। तो ये क्योंकि कैंसर की डिजीज में, जो कि जानलेवा बीमारी है, उसके डिजीज में ये काम आता है, इसलिए इसके बारे में भी लिखना जरूरी है। नेक्स्ट क्या है, later on so many natural and semi synthetic pharmaceutical drug were isolated and manufacture. और इसी तरह से धीरे धीरे बहुत सारे नेचुरल यानी कि सीधे जैसा हम निकालते वैसे यूज होने लग गया, या फिर उसमें थोड़ा मॉडिफिकेशन उसके स्ट्रक्चर में, क्रूड ड्रग के स्ट्रक्चर में थोड़ा बहुत चेंज करके, है ना, उसको हमने किसमें यूज करने लग गए, उसको हम कई तरह के दवाइयाँ मैन्युफैक्चर करने में यूज करने लग गए। अब इस चैप्टर में तीन चीज आता है, एक तो डेफिनेशन ऑफ pharmacognosy आता है, एक हिस्ट्री होता है जो अभी भी मैं बता चुकी। अब जो है ये है scope of pharmacognosy. Scope of pharmacognosy का मतलब होता है कि इम्पोर्टेंस ऑफ pharmacognosy, ये जो सब्जेक्ट है pharmacognosy ये क्यों दिया गया है, इसको हमें क्यों पढ़ना जरूरी रहता है, अगर हम इसको पढ़ते हैं तो हमें क्या क्या नॉलेज मिलता है, है ना, ये सारी चीज़ें किसमें आ जाती है, स्कोप में आती हैं। और ये कौन कौन से क्षेत्र में, कौन कौन से इस पे हमें ये यूजफुल है, मतलब और कौन कौन से फील्ड में हम pharmacognosy का यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो इसका साइड हेडिंग होगा वो होगा सिंथेटिक ड्रग एंड एंटीबायोटिक, यानी बहुत सारे सिंथेटिक ड्रग यानी कि मैन मेड ड्रग्स बनते हैं जो कि नेचुरल ओरिजिन से यानी प्लांट और एनिमल से नहीं निकाला जाता, लेकिन उसके उसमें से निकाल करके थोड़ा उसका स्ट्रक्चर केमिकल जो फॉर्मूला होता है उसमें थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन करके थोड़ा बहुत चेंज करके हम नए नए कई तरह के ड्रग्स डेली बनते जा रहे हैं और मार्केट में भी आते जा रहे हैं और कई तरह के एंटीबायोटिक्स भी बनाए जा रहे हैं। तो ये सब क्यों पॉसिबल हो पाया? ये सब इसलिए पॉसिबल हो पाया क्योंकि हमने हमें pharmacognosy के ज़रिए से, pharmacognosy पढ़ने के बाद ही हमें पूरा पूरा नॉलेज मिला किसके बारे में, प्लांट ओरिजिन के बारे में, यानी कि जो दवाइयाँ प्लांट से निकाली जाती हैं या एनिमल से निकाली जाती है या मिनरल से। जब हमें ये तीनों चीज़ों का पूरा नॉलेज हो गया तो वो नॉलेज किसने दिया? वो नॉलेज दिया pharmacognosy ने, इस सब्जेक्ट ने। ये सब्जेक्ट नहीं होता था तो हमें इसके बारे में हमें डीप नॉलेज मिलता ही नहीं था, प्लांट से जो मेडिसिन बन सकता है या एनिमल ओरिजिन से बन सकता है या फिर जो मिनरल ओरिजिन से बन सकता है। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस ये है कि pharmacognosy हमें पूरा पूरा नॉलेज देता है किसके बारे में, क्रूड ड्रग के बारे में। और क्रूड ड्रग के बारे में जब हमें नॉलेज हो जाता है तभी हम उसमें थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन करके सिंथेटिक ड्रग्स बना पाते हैं और एंटीबॉडीज बना पाते हैं। नेक्स्ट साइड हेडिंग देखेंगे कि indigenous system of medicine. Indigenous system of medicine का मतलब है कि पुराने ज़माने से ट्रेडिशनल जो हमारे पद्धति चली आ रही है इंडिया में, कौन सी मेडिसिन चली आ रही है, जैसे कहा जाता है ना इंडिया में आयुर्वेदा ने ओरिजिन मतलब स्टार्ट जो पहले की जो भी इलाज वगैरह होता था वो आयुर्वेदा जड़ी बूटियों का इलाज हुआ करता था। तो ये जो जड़ी बूटियों का इलाज है वो क्या है, वो एक तरह से प्लांट से ही निकाला हुआ मेडिसिन है। तो ये, ये जो इंडिजिनियस सिस्टम ऑफ मेडिसिन है, यानी कि ट्रेडिशनल जो हमें जितने भी मेडिसिन हम पढ़ते हैं जो कि प्लांट से निकालते हैं या एनिमल से या फिर मिनरल से, है ना, तो वो कौन से जड़ी बूटी में मिलेगा, उसका ज्योग्राफिकल वो कौन से जगह पे मिलेगा, है ना। कई जड़ी बूटियां सिर्फ हिमालय पर्वत पे मिलती हैं, कोई राजस्थान में मिलता है, कोई डाउन साउथ इंडिया में मिलता है। तो सारी चीज़ों का नॉलेज हमें कहाँ से मिला, हमें pharmacognosy. जब हम pharmacognosy पढ़ते हैं तो उसमें हम ज्योग्राफिकल ओरिजिन भी देखते हैं कि ये ज्योग्राफिकली वो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो एक टोटल हमें क्या देता है, नॉलेज देता है। और ये चीज़ आज से नहीं है, ये इंडिजिनियस सिस्टम ऑफ मेडिसिन है, यानी कि पुराने ज़माने से हम इसको पढ़ते हुए आ रहे हैं। नेक्स्ट जो है वो है herbal medicine. Herbal medicine, pharmacognosy includes herbal medicine. Herbal medicine भी वही है कि जो मेडिसिन हर्ब से निकाला जाए, हर्ब्स यानी कि पौधों से निकाला जाए। और सबसे अच्छी बात यह है कि जो भी हर्बल मेडिसिन होती है वो टॉक्सिक नहीं होते हैं, उसके साइड इफेक्ट नहीं दिख के आते हैं। अब फोर्थ पॉइंट है यहाँ पे मेडिसिनल प्लांट। अब pharmacognosy का एक बहुत बड़ा रोल है किस चीज़ में, हमें बताने में कि कौन से प्लांट से कौन सा केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट निकलेगा और उसको हम कौन से डिजीज में हम उसको हम यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल जो मलेरिया का जो डिजीज़ है, मलेरिया जब हो जाता है तो उसका जो दवाई देते हैं वो सिनकोना बार्क का रहता है। तो सिनकोना क्या है, एक बार्क है, बार्क यानी छाल है और वो पेड़ से आता है। तो ये हमें किसने बताया, ये हमें pharmacognosy के ही जरिए ब-, मालूम हुआ, ठीक है ना। तो जैसे मलेरिया का हमें मालूम हो गया, या फिर हम कैंसर का जो द-, दवाई हम जो बनाते हैं विन क्रिस्टिन या विन ब्लास्टिन, वो कौन से पौधे से आता है, तो विनका से आता है। तो ये सारा नॉलेज कौन दे रहा है, तो ये सारा नॉलेज pharmacognosy की वजह से ही मिल पा रहा है। अगर pharmacognosy हम नहीं पढ़ते थे, हम दवाइयों, हम प्लांट के बारे में डिटेल स्टडी नहीं करेंगे, एनिमल के बारे में नहीं करेंगे या मिनरल के बारे में नहीं करेंगे, तो हम जब उनके बारे में स्टडी नहीं करेंगे तो हम उनमें से क्या-क्या हमें केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट मिल सकते हैं और कौन-कौन से हम दवाई बना सकते हैं, वो सब चीज़ें हम नहीं, इम्पॉसिबल चीज़ हो जाती है, हम वो चीज़ कर ही नहीं सकते थे। अब नेक्स्ट जो है वो है नोवेल मेडिसिन। नोवेल मेडिसिन का मतलब होता है न्यू मेडिसिन। अब जैसे कि मार्केट में रोज़ाना नए-नए मेडिसिन आते जा रहे हैं, तो नोवेल मतलब बहुत सारे पुरानी चीज़ को ही थोड़ा और मॉडिफाई करके न्यू न्यू मेडिसिन मार्केट में आ रहे हैं और एक तरह का ये क्रांति आ गया। तो ये सब कैसे, जब ओरिजिनल चीज़ ही नहीं रहता, अगर प्लांट नहीं रहता, एनिमल नहीं रहता और उसके बारे में नॉलेज नहीं रहता, तो हम ये न्यू मेडिसिन कैसे बना पाते? पूरा सिंथेटिक तो हम बना नहीं सकते, थोड़ा ओरिजिनल को ही हम थोड़ा मॉडिफाई वगैरह करते हैं, है ना। तो ये सब नॉवल मेडिसिन भी किसकी वजह से आ गया? नॉवल मेडिसिन भी जो हम बना रहे हैं, नए नए तरीके के जो भी मेडिसिन हम बना रहे हैं, वो भी हम पुराने के वजह से ही बना पा रहे हैं। यानी कि जब हम pharmacognosy में पूरे प्लांट्स एनिमल इसके बारे में नॉलेज ले पाते हैं, तभी हम कुछ न्यू मेडिसिन मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। अब क्रूड ड्रग, जैसे कि क्रूड ड्रग का मतलब ही होता है कि वो सारी दवाइयाँ जो कि कोई भी कोई भी डिजीज़ के ट्रीटमेंट में या फिर उसके प्रिवेंशन में या फिर डायग्नोसिस में जो यूज़ होते हैं, और मोस्टली जो हम pharmacognosy में पढ़ते हैं वो ने, नेचुरल ओरिजिन का पढ़ते हैं, यानी जो हमें नेचर से मिलता है, जो हमें प्लांट से मिलता है, एनिमल से मिलता है या फिर हमें मिनरल से मिलता है। तो pharmacognosy ही हमें सारी चीज़ें हमें प्रोवाइड कराती हैं कि कौन सा क्रूड ड्रग कहाँ से मिलेगा, उसको कैसे डिस्पेंस करना है, यानी उसको कैसे फॉर्मुलेट करना है, उसको टैबलेट बनाना है कि उसको कैप्सूल बनाना है कि इंजेक्शन फॉर्म में देना है, है ना। और उसका मैन्युफैक्चर करने का भी मेथड ऑफ प्रिपरेशन भी बताता है, एनालिसिस भी बताता है, फिर एडल्ट्रेशन कैसे मालूम करना है, उसमें कोई मिलावट है तो कैसे मालूम करना है, हर एक चीज़ का नॉलेज कौन देता है? pharmacognosy देता है। तो ये सारी चीज़ें pharmacognosy के स्कोप में ही आ जाती हैं, यानी उसका इम्पोर्टेंस में ही आ जाता है। अब नेक्स्ट है प्लांट ड्रग्स एंड रेमेडीज, यानी कि जितने भी कॉम्प्लेक्स डिजीजेज हैं, जैसे कि कैंसर हो गया, एड्स हो गया, इनका इलाज प्लांट ड्रग्स में भी है, यानी कि प्लांट से निकाले हुए केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में है, जैसे हमने विनका का पढ़ा है ना, तो ये सारे प्लांट से निकाले हुए हैं और उसका ट्रीटमेंट भी हमें उसी में मिलता है। यानी कि अगर हम pharmacognosy पढ़ ले रहे तो हम उसकी पढ़ने के बाद हम बहुत सारी चीज़ें सीख जाते हैं, यानी कि एक्सट्रैक्शन भी सीख जाते हैं, हम कलेक्शन भी सीख जाते हैं, फिर उसका प्योरिफिकेशन कैसे करना है, उसका एनालिसिस कैसे करना है, उसका फॉर्मुलेशन कैसे करना है, मार्केटिंग कैसे करना है, वो सारी चीज़ों का नॉलेज pharmacognosy में दिया रहता है। अब एट्थ पॉइंट है कि एल्कोलाइड, ग्लाइकोसाइड एंड एंटीबॉडीज। बहुत सारे एल्कोलाइड, ग्लाइकोसाइड या एंटीबॉडीज हम कहाँ से निकालते हैं? हम निकालते हैं पूरे क्रूड ड्रग प्लांट से, एनिमल से या फिर मिनरल से। तो ये सारी चीज़ें कब पॉसिबल हो पाई? जब हमने डीप नॉलेज किया किसके बारे में, हमने डीप नॉलेज किया pharmacognosy के बारे में। अब यहाँ पे दो तीन पॉइंट जो छूट गए थे वो है, जैसे कि नाइनटीन सेंचुरी में मटीरिया मेडिका जो था was used for the subject known as the pharmacognosy. Pharmacognosy subject को पहले क्या बोला जाता था? मटीरिया मेडिका बोला जाता था। और जो ये जो वर्ड है pharmacognosy, है ना, कोई कोई बुक में क्या दिया हुआ है कि ये pharmacognosy पहले बार ये वर्ड किसने यूज किया था, तो सिडलर साइंटिस्ट थे जो कि जर्मन साइंटिस्ट थे। इन्होंने 1815 में, यानी कि जब हम समझ सकते हैं कि इसका ओरिजिन हुआ था, यानी pharmacognosy फर्स्ट टाइम ये वर्ड आया था 1815 में, 18वीं शताब्दी में। 1815 में ये फर्स्ट टाइम ये क्वाइन हुआ था, ये वर्ड, ये पहली बार ये वर्ड आई थी। कौन सी? pharmacognosy. कौन से साइंटिस्ट लाए थे? तो सिडलर लाए थे। और टाइटल ऑफ हिज वर्क, और जहाँ पे उन्होंने मेंशन किया था वो कौन सा था? वो था एनालेक्टा फार्माकोग्नोस्टिका। तो अब ये एक एक वर्ड के आंसर याद करना या समझना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब जो न्यू syllabus है या न्यू जो क्वेश्चन पेपर आएगा उसमें वन मार्क के भी क्वेश्चन रहेंगे। ये वही है स्कोप ऑफ pharmacognosy. ये थोड़े पॉइंट्स दूसरे बुक में से लिखा गया है इसलिए ऐसा दिख रहा है। यहाँ पे एक हम ये फ्लो चार्ट के जैसा देख सकते हैं, बीच में जैसे pharmacognosy लिखा हुआ है और ये स्कोप में आएगा कि ये pharmacognosy कौन कौन से फील्ड में यूज होता है। तो ये pharmacognosy जब हम कलेक्शन या कल्टीवेशन करते हैं, यानी कि जैसे कि सपोज हम एग्जांपल ले रहे हैं कि नीम है, नीम का कैसे कलेक्शन, मतलब कितने टाइप्स के नीम के पेड़ होते हैं या ये तुलसी के पेड़ होते हैं, उसको कल्टीवेशन कैसे करते हैं, या फिर रिसर्च और डेवलपमेंट कैसे करते हैं, इवैल्यूएशन ऑफ ड्रग में pharmacognosy यूज होता है, या फिर एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट हमें ढूंढना है कि कौन से प्लांट में या एनिमल में कौन से एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है, वो भी हम pharmacognosy में पढ़ते हैं। सारे क्रूड ड्रग्स के बारे में हम किस में पढ़ते हैं? pharmacognosy में पढ़ते हैं। फिर नेचुरल प्रोडक्ट जो नेचर से हमें जो चीज़ें मिलती हैं वो भी हम pharmacognosy में पढ़ते हैं। फिर जो कॉस्मेटिक आजकल जो पाउडर क्रीम है, ये सब भी जो बहुत तरीके के लोशंस क्रीम्स जो आ रहे हैं वो कॉस्मेटिक भी कहाँ से बन रहे हैं आजकल? प्लांट ओरिजिन से ही बन रहे हैं। तो ये सब हो गया, स्कोप ऑफ pharmacognosy हो गया। अब ये शॉर्ट क्वेश्चन आंसर है, जैसे कि मैंने कहा कि अब जो न्यू syllabus है उसमें शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, वन मार्क क्वेश्चन आएगा। तो एक बार शॉर्ट रिव्यू ले लेते हैं कि जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है कि dash is known as the father of medicine, किनको कहा गया फादर ऑफ मेडिसिन? तो मैंने जो स्टोरी बताया था कि फर्स्ट सर आए थे हिप्पोक्रेट सर, जिनको प्यार से बच्चे लोग फादर ऑफ मेडिसिन भी कहते थे। जस्ट ये याद करने के लिए था तो ये याद कर लीजिएगा सर। अब ये रिसर्पाइन है आर आइसोलेटेड फ्रॉम राउलवोल्फिया, यानी राउलवोल्फिया जो राइजोम है उसमें से जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट निकालते हैं रिसर्पाइन। तो एक्चुअली ये है क्या? तो ये जो राउलवोल्फिया है ये लीफ नहीं है, रूट नहीं है, शूट नहीं है, तो ये है क्या? तो ये है राइजोम। तो इसका आंसर क्या है? राइजोम। थर्ड क्वेश्चन है who wrote animal kingdom. Animal kingdom के बारे में डीप नॉलेज और उसके बारे में किसने लिखा? तो एनिमल जू, जो याद कर, जो मैं बोली थी कि कैंपस में एनिमल जू बना देते तो एनिमल किंगडम, तो एरिस्टोटल।
एरिस्टोटल साइंटिस्ट थे वो थे, उन्होंने एनिमल किंगडम के बारे में लिखा था। फोर्थ क्या है, who wrote plant kingdom. Plant kingdom के बारे में, प्लांट का गार्डन किसने बनाया था? तो थियोफ्रेटस ने। अब यहाँ पे देखिए सर्जरी के बारे में किसमें लिखा हुआ है, तो सुश्रुत संहिता में। ये कभी-कभी वन मार्क्स में क्वेश्चन पूछ सकता है कि dash deals with the surgery, तो answer is Sushruta Samhita. Sixth question is dash revised method of the preparation. See the word के मेथड ऑफ प्रिपरेशन, जैसे ही आ जाएगा मेथड ऑफ प्रिपरेशन तो गैलेंसियल्स बोलते हैं, यानी मेथड ऑफ प्रिपरेशन ना बोल करके उनको, जिसके हमने नीम का काढ़ा निकाला तो उसको हम बोल सकते हैं कि this is the गैलेंसियल ऑफ नीम, है ना, गैलेंसियल ऑफ नीम। तो जो साइंटिस्ट थे वो कौन थे, तो साइंटिस्ट थे गैलन जी, गैलन सर, ठीक है ना। तो ये ऐसा याद कर लेंगे। Next seventh point is dash physician describe some medicinal plant. अब मेडिसिनल प्लांट किन्होंने वो पूरे प्लांट हटा करके सिर्फ मेडिसिनल प्लांट लगाया था, तो डाई स्कोर राइट सर, है ना, जो आते जाते अपना स्कोर लिखते थे, और राइड, राइड यानी, अ, बाइक चलाने को बोलते हैं ना, टू व्हीलर चलाने को बोलते हैं, तो Dioscorides sir. Eighth is Charak Samhita deals with, ये जो चरक संहिता है ये किस, क्या डील होता है, मतलब इसमें किसके बारे में कहा गया है, तो इसमें कहा गया है आयुर्वेदा, बहुत इंपॉर्टेंट है। Ninth is Sushruta Samhita deals with, अब ये Sushruta Samhita deals with what, अभी अभी आया था ये question, this is the for the surgery. Tenth one is बहुत इंपॉर्टेंट है कि term pharmacognosy was first used by the German scientist. किन ने फर्स्ट टाइम ये क्वाइन किया था, कुछ बुक में है, सिडलर है, ठीक है, वहां पे अगर, हाँ तो सिडलर है, कब किया था, तो 1815 में किया था, और कौन से बुक में मेंशन किया है, तो एनालेक्टा, एनालेक्टा फार्माकोग्नोस्टिका ये बुक का नाम है, ठीक है। इलेवेंथ इज एडल्ट्रेंट इज, जो एडल्ट्रेंट होता है, एडल्ट्रेंट का मतलब ही होता है कि, अ, जो हम मिलावट करते हैं, तो dash in the quality and purity, तो कैसा रहता है उसका क्वालिटी एंड प्योरिटी, तो मिलावटी चीज़ों का कभी भी उसका कैसा रहता है, क्वालिटी इंफीरियर ही रहता है। जैसे कि लौंग, अच्छा वाला लौंग था उसमें हमने थोड़ा मिला दिया खराब वाला लौंग, तो खराब वाला लौंग हम क्यों मिलाते हैं, ताकि, अ, रेट तो हम वही लें, अच्छे दाम में हम खराब चीज़ बेच दें, है ना। तो ऐसा कुछ लोग करते हैं, तो उसकी क्वालिटी क्या हो जाती है, इंफीरियर हो जाती है। ट्वेल्थ इज विनक्रिस्टिन या vinblastine are having dash property. तो ये जो विनक्रिस्टिन विनब्लास्टिन जो विनिका प्लांट से निकाला जाता है, ये फेमस क्यों हुआ, क्योंकि ये एंटी कैंसरस था, ये कैंसर में यूज होता था। थर्टींथ पॉइंट हम देखेंगे, chemical substance in the plant can be identified. मतलब केमिकल सब्सटेंस प्लांट में कौन सा केमिकल सब्सटेंस सब्सटेंस है, जैसे अभी भी हमने विनक्रिस्टिन विन ब्लास्टिन का देखा, तो हमें मालूम करना है कि प्लांट में कौन सा केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है, तो वो हम किससे मालूम करते हैं, डैश दिया हुआ है तो डैश में आंसर आएगा, या तो हमें केमिकल टेस्ट से मालूम होता है या फिर हमें क्रोमेटोग्राफी से मालूम होता है। Fourteenth question is isolation of penicillin is done by, कि किन्होंने ये पेनिसिलिन आइसोलेट किया था फर्स्ट टाइम, वो थे कौन, सॉरी अलेक्जेंडर में बोल रही थी, William Fleming sir, William Fleming. और कब किया था, तो 1928 में किया था। Fifteenth, which method is use for the isolation of steroid, कौन सा मेथड यूज किया जाता है स्टेरॉइड निकालने के लिए, तो आंसर इज मार्कर्स मेथड। अब ये नीचे क्या दिया हुआ है, ये as a match of the following आ सकता है। इसमें दिया हुआ है कि कौन से ईयर में थे हिप्पोक्रेट्स साइंटिस्ट, कौन से ईयर में थे, तो ये थे 460 से लेके 370 बीसी तक थे। एरिस्टोटल कब थे, तो 384 से 322 बीसी तक थे। So see somewhat explanation I done here, but आपको पूरा फुल नॉलेज चाहिए तो आप कभी भी बुक ही रेफर करना, अपने खुद के नोट्स बनाना। और क्योंकि इस बार न्यू syllabus में 1 मार्क के क्वेश्चन आएँगे तो आपको खुद हर एक चीज़, हर एक लाइन आपको बुक से पढ़ना चाहिए और अपना नोट्स प्रिपेयर करना चाहिए और अपने, अ, क्या है, थोड़ा लिंक्स वगैरह बना के जल्दी उसे याद करके, सिर्फ एक ही सब्जेक्ट नहीं होता है और भी सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं। तो ये जस्ट मैंने एक चैप्टर का दिया, वो भी मेरे पास टाइम नहीं है आजकल, बहुत, अ, वैसा दिन है, मैं, अ, रिवील नहीं कर सकती, लेकिन जितना भी हो सकेगा मैं मटेरियल देने की कोशिश करूँगी। इसी के डिस्क्रिप्शन में आपको बुक के, अ, पिक्स मिल जाएँगे जो कि ये चैप्टर के हैं, तो उसमें आपको डिटेल में मिलेगा, उसमें आप खुद से नोट्स, अ, बनाइए, ठीक है। आपको थोड़ा भी इस वीडियो से अगर हेल्प मिल रहा है तो please subscribe my channel, like and share it. अगर कुछ क्वेरीज है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, और आपको, अ, थोड़ा टाइम ज़रूर लग जाएगा, लेकिन आपको घबराना नहीं, चेंजेस कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक सब्जेक्ट का चेंज है, बाकी सारी चीज़ें वैसी हैं, बस थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत एक दो टॉपिक कहीं ऐड हुआ है, बाकी सब चीज़ आप पुराना syllabus देखें या न्यू syllabus देखें एक ही चीज़ है, खाली सोशल फार्मेसी आ गई है और थोड़ा बहुत चेंज हुआ टॉपिक्स में, या तो चैप्टर ऊपर नीचे हुए हैं, बस इतना ही है। वो धीरे धीरे आपको हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे घबरा रहे हैं कि न्यू syllabus में कैसा है क्या है, और आपको अच्छा है कि 1 वर्ड का आंसर्स है, 3 मार्क्स के हैं और 5 मार्क्स का है। पहले के बच्चे 14 14 मार्क्स के आंसर्स लिखा करते थे, ठीक है। With this I am going to, uh, close this video. Thank you for watching.